nagpur शहर में एक पति ने अपनी पत्नी की मदद से एक महिला को ब्लैकमेल करके 15 लाख की उगाही करने की घटना सीताबर्डी पुलिस स्टेशन अंतर्गत सामने आई है। इस संबंध में पुलिस ने आरोपी दंपत्ति अमित तिवारी और रेणुका तिवारी को गिरफ्तार किया है। पति ने अपनी पत्नी की मदद से एक महिला को ब्लैकमेल करके 15 लाख की उगाही करने की घटना सीताबर्डी पुलिस स्टेशन अंतर्गत सामने आई है। पुलिस ने आलू वाली गली सीताबर्डी निवासी दंपत्ति अमित तिवारी और रेणुका तिवारी को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि अमित सीताबर्डी के फुटपाथ पर कपड़े बेचने का काम करता था, साथ ही उसके खिलाफ हत्या और अन्य मामले भी दर्ज हैं। उसने रेणुका से प्रेम विवाह किया था। जरीपटका निवासी 35 वर्षीय रोशल नामक विवाहिता रेणुका के रिश्तेदार है, जबकि उसके पति व्यापारी बताए जा रहे हैं। रोशल की शिकायत के अनुसार सितंबर 2021 में उगाही का सिलसिला प्रारंभ हुआ। रोशल को पैसे की जरूरत थी। रेणुका ने उसे ब्याज पर पैसे दिलाने का झांसा दिया और उसने रोशल से कर्ज दिलाने के बहाने पैसे लिए। बाद में कर्ज देने वाले के पैसे लेकर भाग जाने का बताया। इसके बाद उसे 6 लाख की बीसी मिलने का भी झांसा बोलकर बीस हजार रुपए मांगे। बाद में रोशल को तूने मर्डर किया है ऐसा बोलकर पैसों की उगाही की जाने लगी। उसने इस कदर दहशत में उसे ला दिया कि रोशल ने स्टैम्प पेपर पे खुद के खिलाफ ही बातें लिखकर दे डाली, जिसके बाद रेणुका को पैसे देना उसकी मजबूरी बन गई। बीते साल भर से रोशल ने रेणुका को नकदी तथा ऑनलाइन करीब 15 लाख रुपए देने की बात सामने आई है।
जरीपटका पोलीस स्टेशन येथे दिनांक नऊ दहा दोन हजार बावीस रोजी अशी तक्रार प्राप्त झाली की तक्रारदार रोशल मनीष स्वामी राहणार मेकोसाबाग ख्रिश्चन कॉलनी यांची भाची रेणुका अमि अमित तिवारी व तिचा पती अमित सुरेश तिवारी दोघे राहणार टेम्पल बाजार आलूवाली गल्ली पोलीस स्टेशन सीताबर्डी. या दोघांनी मिळून तक्रारदार रोशल मनीष स्वामी यांना सुमारे एक वर्षामध्ये वेळोवेळी उधार पैसे देण्याच्या कारणावरून त्यांच्याकडून वेगवेगळे कारणं सांगून आत्तापर्यंत पंधरा लाख रुपये त्यांच्याकडून घेतले आहेत आणि पंधरा लाख रुपयाची फसवणूक केली आहे. त्यावरून जरीपटका पोलीस स्टेशन येथे रोशल स्वामी यांच्यावरून यांच्या तक्रारीवरून रेणुका तिवारी व अमित तिवारी यांच्याविरुद्ध चारशे वीस चारशे वीस तीनशे चौऱ्याऐंशी तीनशे पंच्याऐंशी चारशे अडुसष्ट पाचशे सहा एकशे वीस ब भारतीय दंडविधान कायदा कलम याप्रमाणे गुन्हा दाखल करण्यात आलेला आहे. दोन्ही आरोपींना जरीपटका पोलीस स्टेशनने अटक करण्यात आलेले आहे आणि त्यांची उद्या दिनांक तेरा दहापर्यंत पोलीस कस्टडी मंजूर आहे. गुन्ह्याचा तपास जरीपटका पोलीस स्टेशनचे पोलीस उपनिरीक्षक प्रदीप काईट हे करीत आहेत. यातील फिर्यादी यांनी एक वर्षापूर्वी फेसबुकच्या माध्यमातून ऑनलाईन गेम खेळण्यासाठी एक लाख रुपये गुंतवले होते. त्यामध्ये त्यांचं एक लाख रुपयाचं नुकसान झालं. ते त्यांनी त्यांच्या नातेवाईकाकडून उधार घेतले होते. ते परत देण्यासाठी त्यांना एक लाख रुपयाची आवश्यकता होती. त्या कारणासाठी ते यातील आरोपी रेणुका तिवारी यांच्या संपर्कात आले आणि त्या एक लाख रुपये मिळवून देण्यासाठी म्हणून वारंवार यातील आरोपींनी त्यांची पंधरा लाख रुपयाची फसवणूक केली आहे.
आखिरकार इस हादसे के बाद रोशन ने अपने परिजनों को इस घटना की आप बीती सुना दी, जिसके बाद उसके परिजन जरीपटका थाने में शिकायत दर्ज करने पहुंचे। आखिरकार पुलिस ने हफ्ता वसूली का मामला दर्ज कर दोनों दंपत्ति को रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।